अगला जो टेक्निक ऑफ असेसमेंट है जिसके बारे में बात करेंगे वो है Observation. अब एक बच्चे के विकास में, डेवलपमेंट में, लर्निंग में बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं, कुछ क्वांटिफाइबल होते हैं, कुछ क्वालिटेटिव होते हैं। अब क्वांटिफाइबल एस्पेक्ट्स को हम एक अचीवमेंट टेस्ट के थ्रू मेजर कर सकते हैं और वैसे एस्पेक्ट्स को दिखाने के लिए, कैप्चर करने के लिए मार्क्स कार्ड जैसे टूल्स को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर हमें पता करना है कि बच्चों का मैथ्स में कैसा परफॉर्मेंस है तो एक टेस्ट दे के हम मेजर कर सकते हैं कि बच्चों का अंडरस्टैंडिंग क्या है और उस टेस्ट के रिजल्ट्स को हम मार्क्स कार्ड में दिखा सकते हैं। लेकिन अगर हमें क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स को मेजर करना है, जैसे कि बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल कैसा है, क्रिएटिविटी कैसा है, तो ऐसे क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स को हम सिर्फ Observation के थ्रू हम पता कर सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं। और जब एक टीचर पेरेंट्स से मिलती है during the parent teacher meet, so teacher जो है बहुत सारे क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स के बारे में पेरेंट्स को बता सकती है, जैसे कि आपके बच्चे का स्पीकिंग एबिलिटी बहुत अच्छा है, बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल बहुत बहुत अच्छा है, लेकिन बच्चे का हैंड राइटिंग जो है वो उतना ठीक नहीं है, तो हमें हैंड राइटिंग पे काम करना होगा। और बच्चे को सिंगिंग, डांसिंग, ड्रामा जैसे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में बहुत इंटरेस्ट है, लेकिन बच्चा जो है वो स्पोर्ट्स में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है, तो इसके वजह से हमें बच्चे को एक या दो स्पोर्ट्स में कंपलसरीली डालना होगा, राइट? और बच्चे का क्रिएटिविटी बहुत अच्छा है, लेकिन जो एक्टिविटीज़ क्लासरूम में दिए जाते हैं तो बच्चा वो टाइम पे कंप्लीट नहीं कर रहा है, तो इसके मतलब है कि पंक्चुअलिटी और इफेक्टिव यूज़ ऑफ टाइम पे हमें काम करना होगा। और बच्चे का जो सोशल इंटरेक्शन है क्लासरूम में वो बहुत ही अच्छा है। तो ऐसे सारे क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स के बारे में समझने के लिए Observation एक अच्छा टेक्निक होता है। तो Observation सिर्फ एक सिंपल प्रोसेस है जिसके थ्रू टीचर बच्चों को ऑब्जर्व करते हैं ताकि वो सारे क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स, वो सारे एरियाज जो कि पेन एंड पेंसिल पे टेस्ट से मेजर नहीं किए जा सकते, तो वो सारे एस्पेक्ट्स को समझने के लिए इस Observation टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं।